आदरणीय धर्म प्रेमी सज्जनों, सादर नमस्ते। मैं जेठालाल विश्वकर्मा आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। महाभारत विराट पर्व अध्याय एक। तब राजा जन्मेजय जी ने पूछा, हे ब्राह्मण श्रेष्ठ, मेरे पितामह पांडवों ने दुर्योधन के भय से कष्ट उठाते हुए विराट नगर में अपने अज्ञातवास का समय कैसे व्यतीत किया और दुख में पड़ी हुई ब्रह्मवादिनी परम सौभाग्यवती पतिव्रता महारानी द्रौपदी अपने को अज्ञात रखकर वहाँ कैसे निवास कर सकी? महर्षि वैशंपायन जी बोले, हे राजन जन्मेजय जी, तुम्हारे पितामहों ने विराट नगर में जिस प्रकार अज्ञातवास का समय पूरा किया था वो बताता हूँ, सुनो। हे भारत, सब ब्राह्मणों को विदा करके धर्मपुत्र महामनुष्य भी राजा युधिष्ठिर जी ने अपने सब भाइयों को एकत्र कर उनसे कहा, अपने राज्य से प्रवासित होकर वनवास करते हुए हमें आज बारह वर्ष बीत गए, ये तेरहवां बरस आरंभ हुआ है। इसमें कठिनाइयों का सामना करते हुए अत्यंत गुप्त रूप में रहना होगा। हे कुंती नंदन अर्जुन, तुम अपनी रुचि के अनुसार कोई उत्तम स्थान चुनो, जहाँ जाकर हम एक बरस तक इस प्रकार रह सकें कि शत्रुओं को हमारा पता न लग सके। अर्जुन ने कहा, कुरु देश के चारों ओर बहुत से सुरम्य जनपद हैं, जहाँ बहुत अन्न होता है। उनके नाम हैं पांचाल, चेदी, मत्स्य, सौराष्ट्र और अवंती। हे राजन, इनमें से कौन सा राष्ट्र आपको निवास करने के लिए उत्तम रहेगा, जिसमें हम सब इस वर्ष निष्कंटक निवास कर सकें? महाराज युधिष्ठिर जी बोले, तुम्हारे कहे देशों में मत्स्य देश के राजा विराट बहुत बलवान हैं। पांडवों के प्रति उनका अनुराग भी है। वह स्वभावतः धर्मात्मा, वृद्ध, उदार तथा हमें सदैव प्रिय भी हैं। हे तात, हे भरत कुलभूषण, इस तेरहवें बरस में हम लोग राजा विराट के नगर में उनका कार्य साधन करते हुए विचरण करें। किंतु हे कुरुनंदनों, तुम लोग ये तो बताओ कि हम मत्स्य राज के पास पहुंचकर किन किन कार्यों का भार संभाल सकेंगे। अर्जुन ने पूछा, हे राजन, आपका स्वभाव कोमल है, आप उदार, लज्जाशील, धर्मपरायण और सत्य पराक्रमी हैं, तथापि विपत्ति में पड़ गए हैं। हे पांडु नंदन, आप वहाँ क्या करेंगे?
महाराज युधिष्ठिर जी बोले, मैं जुआ खेलना जानता हूँ और ये खेल मुझे प्रिय भी है। अतः मैं कंक नामक ब्राह्मण बनकर महामना राजा विराट की राजसभा का एक सदस्य हो जाऊंगा। मैं राजा विराट को उनके मंत्रियों तथा बंधु बांधवों सहित पासों के खेल से प्रसन्न करता रहूँगा। इस रूप में मुझे कोई नहीं पहचान सकेगा और मैं मत्स्य नरेश को संतुष्ट रखूँगा। यदि राजा मुझसे पूछेंगे कि आप कौन हैं तो मैं उन्हें बताऊंगा कि मैं पहले महाराज युधिष्ठिर जी का प्राणों के समान प्रिय सखा था। महर्षि वैशंपायन जी कहते हैं, हे राजन जन्मेजय जी, इस प्रकार अज्ञातवास में अपने कार्य का निर्देश कर उन्होंने भीमसेन से पूछा, हे वीरकोदर, विराट के यहाँ तुम कौन सा कार्य करके प्रसन्नता पूर्वक रह सकोगे? भीमसेन जी ने कहा, हे भरत कुल तिलक, मैं पौरोगव अर्थात पाकशाला रसोई घर का अध्यक्ष बनकर और बल्लभ नाम से अपना परिचय देकर राजा विराट के दरबार में उपस्थित होऊंगा, ऐसा मेरा विचार है। मैं भोजन बनाने में चतुर हूँ। मैं राजा के लिए सूप, दाल, कढ़ी आदि तैयार करूँगा। महाराज जी के लिए पहले जो जो व्यंजन बनाए गए होंगे, स्वनिर्मित व्यंजनों के द्वारा मैं उन्हें भी तुच्छ सिद्ध कर दूंगा। हे राजन, बलवान हाथी अथवा महाबली सांड भी यदि बस में करने के लिए मुझे सौंपे जाएंगे तो मैं उन्हें भी बांधकर अपने बस में कर लूँगा। तथा जो कोई भी मल्ल युद्ध करने वाले पहलवान जनसमाज में दंगल करना चाहेंगे, राजा का प्रेम बढ़ाने के लिए मैं उनसे भी भिड़ जाऊंगा। सादर प्रणाम। जय श्री कृष्ण।